नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal furniture में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि sliding wardrobe किस प्रकार से बनाया जाता है। दोस्तों इसका प्रोसेस क्या रहता है बनाने के लिए। अगर आप नए carpenter हैं या फिर मीडियम carpenter हैं तो आप कैसे जो है sliding wardrobe बना सकते हैं, किस बात का आपको ज़्यादातर का ध्यान रखना चाहिए। और जब आप sliding wardrobe बनाते हैं तो सामने से जो जगह रहता है वो कितना आपको रखना चाहिए, बराबर जो सॉफ्ट क्लोजर आपका चैनल रहता है वो चलने के लिए, तो कितना जगह आप छोड़ देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। वो सब कुछ इस वीडियो में आपको बताएंगे दोस्तों कि किस हिसाब से आपको बनाना चाहिए, इसका जो टॉप लाइन है वो कितना पे रखना चाहिए, इसका डीप जो है वो कितना रखना चाहिए, तो सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल्स बाय डिटेल्स बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स sliding wardrobe बनाने के लिए हम लोग जो है इसका पहले से मटेरियल कट कर चुके हैं। तो यहाँ पे जो हम लोगों ने प्लाईवुड कटिंग किए हैं दोस्तों, ये 22 इंच डीप में कटिंग किए हैं और 18 एम एम का प्लाईवुड है दोस्तों। और इसमें हम लोग दोनों तरफ भी लेमिनेट प्रेसिंग किए हैं और सिंगल तरफ भी लेमिनेट प्रेसिंग किए हैं। तो यहाँ पे देखेंगे बहुत सारा जो पीस है हम कट करके पहले से रख चुके हैं। और दोस्तों आपको दिखा देते हैं कि और आगे कौन-कौन से वीडियो आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये हमारा जो प्लाईवुड है और ये जो है हॉल में रखा हुआ है, जहाँ पे कि अभी पार्टीशन भी यहाँ पे डिज़ाइन आने वाला है। और साइड में जो है हम लोगों का TV unit भी आएगा और इस Ward, इस जो बेडरूम में यहाँ पे भी wardrobe आएगा। और यहाँ पे देखेंगे ये हॉल है जहाँ पे भी पार्टीशन आएगा। और बहुत जल्दी आपको जो है modular kitchen का पूरा वीडियो देखने को मिलेगा। थोड़ा सा आपको दिखा देते हैं कि हमारा जो modular kitchen है, ओपन modular kitchen है, बहुत ही ब्यूटीफुल इसका डिज़ाइन है, बहुत बढ़िया ये modular kitchen बनेगा, इसका कंप्लीट वीडियो भी आएगा। अब आपको बताते हैं दोस्तों कि wardrobe जो है आप कैसे बना सकते हैं sliding wardrobe. सबसे पहले दोस्तों इसका हम लोग टॉप कटिंग करेंगे, जिसका जितना भी साइज़ का आपको चाहिए टॉप सेम टू सेम उतना ही साइज़ का आप कट कर लीजिएगा। जैसे कि एक तरफ से जो हम इसको राइट एंगल में कर लेते हैं, यानी कि काटकोना गोनिया जो भी आप कहते हैं उसी से इसको बराबर एक तरफ से आपको सीधा करने के बाद दूसरी तरफ से आपको मेजरमेंट में कट करना है दोस्तों। और इस वीडियो को अगर आप कंप्लीट देखेंगे तो मालूम हो जाएगा कि sliding wardrobe किस प्रकार से बनाया जाता है दोस्तों। तेईस मिनट का वीडियो दोस्तों कंप्लीट जानकारी के साथ में इसमें आपको बता देने वाले हैं। तो ये देखते हैं दोस्तों उस तरफ से कटिंग हो गया। अब इसको जो है हमारा जितना साइज आएगा, तो हम लोग आठ फीट बनाने वाले हैं दोस्तों। तो आप आठ फीट मत बनाइएगा, उसमें जो है नाइन्टी फाइव इंचेस का ही कीजिएगा, क्योंकि एक इंच दो इंच छोटा ही रखना चाहिए, ताकि आपका जो सीट है कभी भी छोटा हो जाए, कहीं पे टूट जाए, लेमिनेट सीट जो आता है आठ फीट का, तो आप आराम से लगा लें। इसलिए sliding wardrobe अगर आठ फीट का मेजरमेंट मिलता है तो उससे थोड़ा सा छोटा ही बनाइए। तो ये देखिए हमारा जो टॉप है वो कटिंग हो चुका है दोस्तों।
और हम लोगों ने इसमें नया ब्लेड का यूज़ कर रहे हैं और आप भी जब कटिंग करते हैं तो नया ब्लेड का ही यूज़ किए। तो यहाँ पे हम लोग इसको रख दिए और इसका डीप फिर से आपको बता दिए दोस्तों कि बाईस इंच है और इसका हाफ़ इंच हम बैक सीट मारेंगे तो साढ़े बाईस इंच हो जाएगा टोटल। अब दोस्तों हमारा जो है नीचे का वाटकल है और नीचे का जो वाटकल रहता है वो चार इंच स्कटिंग रहेगा तो ये अंदर अंदर से आएगा। तो इसको जो है आपको दो प्लाईवुड बराबर कम कटिंग करना है। मान लीजिए आपका प्लाईवुड जो है अट्ठारह एम एम का है दो, तो अगर आपका डेढ़ इंच बन रहा है तो डेढ़ इंच, नहीं तो आप दो प्लाईवुड लेके मार्किंग करके चेक कर लीजिएगा कि आपका दो जो प्लाईवुड है वो कितना साइजेस में आ रहा है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे और एक बार चेक कर लेंगे बराबर से कि कितना साइज़ आ रहा है, उतना माइनस करके कट कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो 95 इंचेस वो था उसमें वन एंड हाफ कम कर देंगे तो 93 एंड हाफ होगा। तो हम उसको उतना साइज़ में ही कट कर लेते हैं। ये दो प्लाईवुड इसलिए रख के कटिंग कीजिए दोस्तों, ताकि हो सकता है कि आपका जो प्लाईवुड है थिकनेस मोटा पतला है तो बाद में आपका जो बॉक्स बनाएंगे वो छोटा बड़ा होने का चांसेस है, इसलिए प्लाईवुड रख के ज़रूर चेक कीजिए। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो नीचे का वाटकल है ये भी हम लोगों ने कट कर लिए हैं। अब दोस्तों साइड का जो इसका वाटकल है वो भी हम कटिंग करेंगे। तो साइड का वाटकल जो होता है दोस्तों उसको आपको पौना इंच ही कम करना पड़ता है, क्योंकि जो साइड का अपना आएगा वो नीचे फुल कंटिन्यू आएगा और ऊपर का जो टॉप रहता है वो ऊपर से आता है। तो हम इसको पौना इंच मान लीजिए आपको सात फीट का हम लोग का जो wardrobe बन रहा है तो इसमें हम पौना इंच माइनस कर देंगे, यानी कि ऊपर का जो अपना प्लाईवुड रहता है जितना साइजेस का, ये देखिए इसको भी हम चेक कर लेते हैं ये कितना साइज़ का है। ऐसे तो ये पौना इंच का ही रहता है, लेकिन आपको ज़रूर चेक करना है कि कितना साइज़ का है और उतना ही माइनस करके आपको कटिंग करना है। तो आप देखेंगे दोस्तों इसको जो हम कट कर लेते हैं अपना जो साइड का वाटकल है दो पीस, और उसके बाद जो अपना ढांचा तैयार करना है इस sliding wardrobe का वो हम तैयार करेंगे। तो ये हमारा नीचे का पीस जो है साइड साइड का जो है कट हो चुका। इसी प्रकार से सेम टू सेम और एक हम कटिंग कर लेंगे, उसके बाद जो अपना sliding wardrobe है उसको तैयार करेंगे। तो देखेंगे दोस्तों दो पीस हमारा जो कट के रेडी हो चुका। अब इसका जो है इस कटिंग के लिए हम चार इंच नीचे से छोड़ देंगे। तो चार इंच मार्किंग करने के बाद अपना जो सत्रह नंबर का केला रहता है एक इंच का, उसको हम यहाँ पे दो केला मार देते हैं, ताकि जो है जब नीचे से अपना प्लाईवुड लगाएं तो वहाँ पे जाके रुक जाए और हम आसानी से उसको फिक्स कर दें। तो ये हमारा हो चुका दोस्तों, दो किला हम लोग यहाँ पे लगा चुके हैं और सेम टू सेम दोनों जो साइड का वाटकल है उसमें लगा देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दो इंच का किला और डेढ़ इंच का किला प्रयोग करने वाले हैं बॉक्स बनाने के लिए। और दोस्तों हमें हम लोग इसमें स्क्रू भी मारेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ किला मार के इसमें बॉक्स बनाएंगे। तो मजबूती के लिए हम लोग इसमें पौने दो इंच का स्क्रू भी टाइट करेंगे। तो देखेंगे यहाँ पे हम इसको साइड साइड का जो अपना वाटकल से पहले उसको फिक्स करेंगे, यानी कि ऊपर का जो हमारा टॉप है सबसे ऊपर से बनता है वो। तो इस हिसाब से आपको wardrobe बनाना है दोस्तों, और बहुत ही आसानी से आप बना लेंगे जब पूरा वीडियो देखेंगे तो।
ये देखिए, ये अपना दोनों तरफ से हम इसको फिक्स कर लेते हैं, इसका जो टॉप है, और उसके बाद जो है हम लोग नीचे का जो इसका वाटकल्स है वो फिक्स करेंगे। तो देखेंगे दोस्तों हमारा जो एक तरफ से फिक्स हो गया है और बहुत ही बढ़िया से ये इसका चिपक गया है। फिनिशिंग आप देख सकते हैं, बहुत ही थोड़ा सा भी गैप नहीं दिख रहा है। अब जो है इस तरफ से हम फिक्स करेंगे दूसरा साइड से। तो हम लोग यहाँ पे दो इंच का जो किला है वही में लगा रहे हैं दोस्तों, और लास्ट में हम लोग इसमें स्क्रू भी टाइट करेंगे दोस्तों। तो किला मारने के बाद आप स्क्रू ज़रूर लगाइए, उससे होता ये है कि बाद में जब आप बॉक्स इधर उधर करते हैं थोड़ा बहुत तो जो है बाद में खुलता नहीं है और कहीं पे भी जो है गैप आने का चांसेस नहीं रहता है। थोड़ा सा भी आपको ग्रू नहीं दिखेगा, लेमिनेट जो है बिल्कुल परफेक्ट टच रहेगा। तो अब देखेंगे दोस्तों दो तरफ से हम लोगों ने इसको कंप्लीट कर दिए। अब जो अपना नीचे का वाटकल्स है इसको भी फिक्स करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों ऊपर का सबसे पहले जो है हमारा हो गया है, और इसके बाद जब हम बीच का देख सकते हैं कि ऊपर का जो हम लोगों का टॉप है वो ऊपर से ही लगाए हैं। ये देखिए जो टॉप रहता है वो ऊपर से आता है दोस्तों, और जो साइड का अपना नीचे का वाटकल्स होता है वो अंदर अंदर से आता है। जो साइड का रहता है वो पौना इंच माइनस रहता है, नीचे का आपका डेढ़ इंच माइनस रहता है, ऊपर का आपका जितना साइज़ का लगता है सेम टू सेम उतना ही साइज़ का रहता है। तो ये देख सकते हो चुका है। अब दोस्तों अपना जो नीचे का वाटकल है उसको भी हम लोग यहाँ पे फिक्स करेंगे। तो मार्किंग करके काम कीजिए दोस्तों, क्योंकि अंदाजे में मत कीजिए। मार्किंग करने से फ़ायदा ये रहता है कि आपका जो नेल्स है, यानी कि जो भी आप कीला स्क्रू मारते हैं वो बाहर निकलने का चांस नहीं रहता है, तो आपके काम में फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया आता है। तो दोनों तरफ से हम इसको फिक्स करेंगे दोस्तों। ये देखेंगे अंदर से भी हम कारकुना चेक कर लेंगे और एक वाटकल से भी चेक कर लेंगे कि अपना जो वाटकल्स है वो सीधा है या नहीं। तो चेक करने के बाद में जो है इसको फिक्स कर देंगे और सेम टू सेम जो है दोस्तों दोनों तरफ फिक्स करने के बाद आप देखेंगे दोस्तों अपना जो sliding wardrobe है वो बिल्कुल जो है तैयार हो चुका है। अब हम लोगों का बीच का दोनों वाटकल बचता है, ये एक जो है आड़े में और एक खड़े में पड़ेगा। सेम टू सेम जो है डीप में नहीं रहेगा दोस्तों, हम सिर्फ साइड साइड का लगाए हैं। जो अंदर का आपका जो वाटकल्स पड़ता है sliding wardrobe के लिए वो चार इंच सामने से आपको छोड़ना पड़ेगा। अगर आप चार इंच छोड़ के लगाएंगे तो आपका जो sliding wardrobe लगाएंगे दोस्तों जो चैनल आता है बहुत ही आराम से आ जाएगा। अगर आप एक एक इंच का सवा सवा इंच का अगर आप ब्लैक बोर्ड यूज़ करते हैं तब भी जो है आपका आराम से चल जाएगा। तो ये देखिए हम अट्ठारह इंच पे मार्किंग करते हैं और ऊपर से जो है चार इंच छोड़ देंगे तो अट्ठारह चार बाईस होता है, तो ये हमारा चार इंच ऊपर से छूट जाएगा जहाँ पे कि अपना स्लाइडिंग जो है वो लगेगा। तो इसका बराबर साइज़ में हम लोग मेजरमेंट कर लेते हैं कि कितना का अपना वाटकल्स लगेगा। सेम टू सेम साइज़ का हम वाटकल कटिंग करेंगे। तो दोस्तों कटिंग करने से पहले जो नीचे का इस प्रकार से आप पीसेस लगा लीजिए और उसके बाद ही दो तरफ लेमिनेट अगर आप प्रेसिंग किए हैं तो कटिंग कीजिए। और तीसरी बात जो दोस्तों बहुत ही आराम आराम से कटिंग कीजिए ताकि जो आपका जो सीट रहता है उसमें कहीं पे भी चिपिंग ना हो, क्योंकि जो आप लेमिनेट प्रेसिंग दोनों तरफ से कर देते हैं तो अगर आप अच्छा से कटिंग नहीं करेंगे और नए ब्लेड से नहीं कटिंग करेंगे तो फिनिशिंग जो है उतना अच्छा नहीं आएगा। तो बहुत ही आराम से कटिंग कीजिए।
तो ये देखेंगे दोस्तों अपना जो है इसी हिसाब से हम इसको कट कर लेते हैं, हमारा दो वाट का लगेगा। यहाँ पे हम लोग उन्नीस इंच मार्किंग करेंगे क्योंकि हमारा जो मशीन का गेज प्लेट चल रहा है दोस्तों वो एक इंच चल रहा है। तो उन्नीस इंच मार्किंग करेंगे तो अपना जो वाटकल कटिंग होगा दोस्तों साइड का, ये जो बीच में लगेगा ये हमारा अट्ठारह इंच कट हो जाएगा। और इसमें जो है दोस्तों हम लोग दोनों तरफ लेमिनेट प्रेसिंग कर दिए हैं। अभी जो है दोस्तों सिर्फ हम बीच में फुल एक स्टेट लगाएंगे और एक जो आड़े में लगाएंगे। बाद में जो हमारा साइड साइड का वाटकल्स रहता है ऊपर नीचे का, उसको हम फोल्डिंग रखेंगे दोस्तों, क्योंकि फोल्डिंग रखने से फ़ायदा ये रहता है कि आपका जो बड़ा आइटम कभी भी यूज़ करना है, निकालना लगाना है तो बहुत ही अच्छा रहता है। फिक्स रख देने से नुकसान ये रहता है कि उसको कभी आप निकाल नहीं सकते। तो इसको भी हम लोगों ने एक तरफ से इसको बराबर 90 डिग्री में कट कर लेंगे दोस्तों, यानी कि गुनी में, और दूसरे तरफ से मेजरमेंट में कट कर लेंगे। तो दोनों जो अपना वाटकल्स है दोस्तों इसको बराबर साइज़ में हम कट कर लेते हैं। और इसके बाद जो है इसमें कांचा निकालना पड़ता है, तो वो भी आप देख लीजिए दोस्तों कि कैसे निकाला जाता है। बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं दोनों तरफ अगर आप लेमिनेट प्रेसिंग कर दी हैं उसके बाद भी। तो उस तरफ से हमारा हो चुका है दोस्तों राइट एंगल में। अब इसको हम कटिंग कर देंगे, यानी कि बराबर सीधा हो गया है गुनिये में। अब यहाँ पे हम लोग इसको बराबर साइज़ में कट कर देते हैं दोनों अपना जो वाटकल्स है। और फिर से आपको बता देता हूँ दोस्तों मशीन बहुत ही आराम से चलाना है। और इस वीडियो के बाद दोस्तों आपको modular kitchen का वीडियो देखने को मिलेगा कि modular kitchen किस हिसाब से बनता है, जैसे कि आपको दिखाए हैं पहले ही। तो ये हमारा wardrobe था दोस्तों, हम लोग वाटकल्स जो है दोनों कटिंग कर चुके हैं। अब इसको जो है एक जो हमारा बीच में सेंटर में लग रहा है उसको बीचों बीच सेंटर में कटिंग करेंगे दोस्तों। और जो हमारा ऊपर का जहाँ पे ड्रावर आता है उसके लिए हम लोग जो है नीचे से 42 इंच पे उसका टॉप करेंगे, तो उस हिसाब से इसका जो है खांचा कट करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपका wardrobe बहुत छोटा है तो ऊपर का जो साइजेस आता है आपको वो 39 इंच आप छोड़ सकते हैं, बाकी नीचे आपका जहाँ पे जा रहा है उस हिसाब से लगा सकते हैं, ताकि ऊपर की तरफ अगर आपको कोट लगाना है तो आपको साइजेस बराबर मिले, जो कि आपको जो हैंगर रॉड लगाते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने इसका बराबर मार्किंग कर लेना है। दो आपका जो लेमिनेट रहता है दोस्तों एक प्लाईवुड चेक कर लीजिए बराबर साइज़ में है कि नहीं। जब आपका बराबर साइज़ में आता है तो मार्किंग करके इसको कटिंग कर देंगे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग मार्किंग कर देते हैं। और मशीन जब चलाइए दोस्तों तो थोड़ा सा भी इधर उधर मत चलाइए, बिल्कुल परफेक्ट चलाइए। और हम आपको बताएं हैं कि कटिंग मशीन किस हिसाब से चलाया जाता है। अगर आप नए carpenter हैं, कटर मशीन चलाने नहीं आता है तो वीडियो चैनल पे है, आप देख सकते हैं कि कटर मशीन कैसे चलाया जाता है। तो ये देख सकते हो इसको बराबर साइज़ में हम कट कर देते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा कट करेंगे। दोस्तों बीच में जो आप कटिंग करने के बाद आपको निकालना रहता है तो इसको जो है आप ड्रिल मशीन से होल्स करके दोनों तरफ से एक जो जॉइंट है बीच का वो निकाल सकते हैं, नहीं तो आपके पास दो सूत आधा इंच का जो फर्शी रहता है उससे भी कटिंग कर सकते हैं।
अब दोस्तों हमारा जो साइड का वाटकल है इन्हीं के बीच का, उसमें जो हम लोग 41 इंच पे लगा रहे हैं और एक इंच का यही है तो 42 इंच इसका टॉप हो जाएगा। तो हमारा जो ऊपर का जहाँ पे ड्रावर्स आता है दोस्तों वो 42 इंच नीचे से हम लोग लगा रहे हैं। तो उसे थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं आप, अगर आपका wardrobe जो है थोड़ा सा छोटा है, क्योंकि ये सात फीट का wardrobe है तो हम उतना हाइट में ही रखने वाले हैं। तो अब जो है दोस्तों इसी हिसाब से इसको भी हम बिल्कुल सेंटर में कटिंग कर लेंगे और इसको कटिंग करने के बाद इसको wardrobe में हम लोग फिक्स करेंगे दोस्तों। तो ये देखिए बिल्कुल इसको बराबर से चेक कर लेंगे ये भी सही है कि नहीं। तो जी हाँ, जितना साइज़ का हमारा प्लाईवुड है उतना ही साइज़ का है ये। अब इसको भी हम लोग कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। और वीडियो को दोस्तों हम फास्ट भी रखे हैं कहीं कहीं पर जहाँ पे जितना ज़रूरत है, और जहाँ पे वीडियो को फास्ट का ज़रूरत नहीं है वहाँ पे हम वीडियो को बिल्कुल नॉर्मल ही रखे हैं। तो ये हो गया दोस्तों हमारा कटिंग। और अब जो है दोस्तों मेजरमेंट करेंगे, नीचे से हमारा जो है 42 इंच पे आ रहा है, तो मेजरमेंट करने के बाद यहाँ पे भी हम लोग दो किला जो है सत्रह नंबर का यहाँ पे लगा देंगे ताकि अपना जो वाटकल्स है इधर उधर ना जाए, बराबर मेजरमेंट पे रहे। तो ये देखिए गुनिए से कुछ इस प्रकार से मार्किंग कर देते हैं। मार्किंग करने के बाद दो किला इधर लगाएंगे, दो किला जो है हमारा जो दूसरा साइड है उस तरफ भी लगाएंगे। तो यहाँ पे भी हो गया। और नीचे की तरफ जो है जो है दोस्तों आप कुछ पीस कट करके लगा लीजिए ताकि जो आपका वाटकल्स है वो बराबर से लेवल रहे। तो ये देख सकते हैं पहले जो है हम जो हमारा आड़े में आ रहा है दोस्तों इसको हम लगाएंगे ताकि जो हमारा जो दूसरा वाला पीस है ऊपर से लगा दे तो उसके खांचा में आराम से बैठ जाए। और दोस्तों अब यहाँ पे हम लोग इसको भी दो किला मार के रोक देंगे और बाद में जो है इसमें स्क्रू टाइट कर देंगे सब तरफ से पौने दो इंच का, ताकि जो है अच्छा से मजबूत हो जाए। तो अब देखेंगे दोस्तों हमारा जो है ये बीच का सेंटर वाटकर लगाने के बाद में इसका बैक सीट कैसे फिक्स करते हैं और कैसे कटिंग करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे दोस्तों कंप्लीट। और बाकी दोस्तों इस बेडरूम का और कौन सा वीडियो आप देखना चाहेंगे इस वीडियो के बाद में वो भी आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। और इसका स्लाइडिंग चैनल जो हम लगाएंगे दोस्तों वो बहुत ही अलग लगाएंगे और न्यू चैनल है वो भी आपको बताएंगे दोस्तों कि उसको कैसे लगाते हैं और बहुत ही स्मूथ चलेगा दोस्तों, इस बात का गारंटी है। तो इस वीडियो के बाद जब इसका हम लोग स्लाइडिंग चैनल लगाएंगे तो वो भी दिखाएंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों कि हमारा जो सेंटर का आर्टिकल था वो फिक्स हो चुका है। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल जो है सीधा है। दोनों तरफ लेमिनेट प्रेसिंग करने से जो आपका वाटकल्स है दोस्तों वो बिल्कुल सीधा रहता है। अब हमारा जो यहाँ पे वाटकल्स आने वाला है दोस्तों जो कि खड़े में है उसको हम लोग लगाएंगे। तो चलिए उसको भी कट करके लगाते हैं।
यहाँ पे भी जो है दोस्तों अपना जो सेंटर का हम लोग कटिंग किए हैं उस हिसाब से मार्किंग करके चेक कर लेंगे कि अपना जो वाटकल से कहाँ पे जा रहा है। वहाँ पे मार्किंग करने के बाद यहाँ पे हम लोग किला जो है यहाँ पे दो लगा देंगे और इस हिसाब से इसको फिक्स कर देंगे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों अपना जो wardrobe है हम लोगों ने यहाँ पे जो इसी हिसाब से रख दिए हैं। अब इसको जो है दो तरफ से इसको भी कीला मार के इसको फिक्स करेंगे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल जो हमारा जो नॉर्मल जो जैसा बनता है दोस्तों wardrobe स्लाइडिंग उस हिसाब से हमारा रेडी हो गया। बाद में जो आपको ऊपर नीचे वाटकल देना पड़ता है आप दे सकते हैं कभी wardrobe पूरा तैयार होने के बाद में भी। तो हम लोग यहाँ पे मार्किंग कर लेते हैं दोस्तों। मार्किंग करने के बाद यहाँ पे भी हम इसको कीला मार के फिक्स कर देंगे और बाद में जो है इसको स्क्रू मारेंगे। तो दोनों तरफ से फिक्स करने के बाद जो दोस्तों अब इसका हम बैक साइड कटिंग करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने उसको जो हमारा जो sliding wardrobe बना है वो 95 इंच है। तो अपना जो बैक सीट है तो दोनों तरफ से अपना जो है आधा आधा इंच का कटिंग आ जाएगा। तो अब जो है हम इस हिसाब से फिक्स कर देंगे। इसीलिए sliding wardrobe थोड़ा सा छोटा ही बनाइए अगर आपका आठ फीट लगता है तो। तो एक तरफ से हम लोग इसको बॉटम में कट कर लेंगे दोस्तों बराबर साइजेस में, और उसके बाद नीचे की तरफ से भी हमारा जो चार फीट का साइज़ है वहाँ से भी हम इसको बराबर से कट करने के बाद में काट कोना चेक करेंगे कि परफेक्ट है कि नहीं। तो वो कैसे चेक करते हैं वो आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले जो है आपको नीचे से एक एक इंच लगा के कट कर लीजिए, बराबर से सीधा हो जाएगा आपका जो धार है। और उसके बाद में जितना भी साइज़ का आपका बैक सीट है, मान लीजिए आपका साइज़ जो है चालीस इंच है बैक सीट का विड्थ में, तो सेम टू सेम आप चालीस इंच हाइट में भी लगा के दोनों कोने से इसको चेक करेंगे। जितना एक कोने पे आएगा दोस्तों दूसरे वाले कोने पे भी सेम टू सेम आपका साइज़ आना चाहिए, तब जो है आपका जो बैक सीट है दोस्तों बिल्कुल बराबर काट कोने में है और गुनिए में है। ये देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से। अब इसका जो कॉर्नर्स है वहाँ से हम लोग चेक करेंगे दोस्तों कि ये जो है बिल्कुल परफेक्ट है कि नहीं। तो जो है हमारा परफेक्ट था दोस्तों। और जहाँ पे अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा कम ज़्यादा है तो जिस तरफ आपको ज़्यादा आ रहा है वहाँ से उतना, और दूसरे जो आपका कोना है वहाँ से कम लगा के फिर से कटिंग कर सकते हैं। तो इस हिसाब से जो हमारा बैक सीट है दोस्तों इसको हम बराबर से कटिंग कर लेते हैं। तो अब जो है दोस्तों हमारा कटिंग कंप्लीट हो चुका है। अब इसको बताते हैं कि आप जो है इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। बिल्कुल जो आपका जो wardrobe है दोस्तों बिल्कुल गुनिए में रहेगा, तब आप डोर जो स्लाइडिंग कुछ भी आप लगाते हैं तो बिल्कुल सीधा रहता है और अच्छा रहता है दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो बैक सीट कटिंग हो चुका है। अब चलिए बताते हैं इसको फिक्स कैसे करते हैं दोस्तों। फिक्स करने का तरीका बहुत ही आसान है। यहाँ पे जो आपका गुनिया के मार्किंग किए हैं दोस्तों वो टॉप लाइन पे ही रहना चाहिए, यानी कि ऊपर की तरफ। अब दोस्तों इसको जब आप फिक्स करते हैं तो सबसे पहले आपका जो कॉर्नर्स होता है एक एक किला दोनों तरफ से आप इसको फंसा लीजिए, ताकि जो आपका बॉक्स है बराबर गुनी में आ जाए, क्योंकि आपका जो बैक सीट था वो गुनिये में कट किए थे तो हमारा बॉक्स भी बराबर गुनिये में चाहिए। तो दोनों तरफ किला फंसाने के बाद में हम जो इसका बॉटम लाइन है दोस्तों उसको हम लोग फिक्स कर देंगे।
और ये उसके बाद जो हमारा काट कोना का लाइन है उसको भी हम फिक्स कर देंगे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, दोनों तरफ से हम लोग जो है इसमें किला मार देंगे। और हमारा जो बैक सीट है दोस्तों वो ट्वेल्व एमएम का है और जो हम लोग इसमें नेल्स यूज़ करें वो वन एंड हाफ का यूज़ करें दोस्तों ऊपर से मारने के लिए। और जहाँ पे आपका सिंगल प्लाईवुड है दोस्तों, यानी कि आपका अट्ठारह एम एम है और दोनों तरफ से आपको जो है बैक सीट आ रहा है, वहाँ पे हम लोग सत्रह नंबर का एक इंच का कीला का प्रयोग करेंगे ताकि जो है हमारा बाहर ना निकले और फिनिशिंग इसका काम का ख़राब ना हो। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, नीचे की तरफ से भी हम लोग इसको बॉटम ज़रूर चेक करिए दोस्तों। हम लोग इसमें बॉटम चेक किए थे, बिल्कुल परफेक्ट था। ये देखिए दोस्तों, ये सत्रह नंबर का नेल्स था। अब इसका जो जॉइंट है जहाँ पे कि अपना दो बैक सीट आ रहा है, तो हम यहाँ पे सत्रह नंबर कील का प्रयोग करेंगे और इसको जो है अच्छा से फिक्स कर देंगे। और इसी हिसाब से आप देखेंगे दोस्तों, दोनों जो हमारा इस प्रकार से बैक सीट फिक्स करना था वो हम फिक्स करेंगे। एक हमारा हो चुका है, अब जो है दूसरा अपना फिक्स करना है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, अब चलिए दोनों जो है कटिंग करके इसको फिक्स करते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड अब जो है इसमें हम लोगों को स्क्रू मारना है। तो आप देख सकते हैं पौने दो इंच का स्क्रू हमारे पास है दोस्तों। जैसे कि आपको स्टार्टिंग में ही बताए हैं कि आपको सब तरफ से जो है आपको स्क्रू मार देना है ताकि आपका जो बॉक्स का मजबूती है वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा मजबूत रहे। तो हम लोग सब तरफ से लगाना है दोस्तों, ये भी आपको लास्ट में स्क्रू ज़रूर मारना चाहिए। तो सबसे पहले जो इसको फ्री होल कर लेते हैं ताकि अपना जो स्क्रू है अच्छा से मजबूती से पकड़ ले दोस्तों, और स्क्रू जो है मशीन के ऊपर ज़्यादा पावर ना लगे, छोटा मशीन है तो जल जाएगा दोस्तों अगर आप इस प्रकार का स्क्रू, बड़ा स्क्रू टाइट करेंगे डायरेक्ट तो। तो फ्री होल करने से इसका जो मत्था है दोस्तों वो भी अंदर बैठ जाएगा आराम से, आपको पेपर मारने की ज़रूरत नहीं रहेगा और आपका जो स्क्रू है वो बाहर नहीं रहेगा। तो इसके बाद इसको टाइट कर देते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हम लोगों के पास स्क्रू है पौने दो इंच का और इसका मत्था जो है दोस्तों बहुत छोटा है, तो अब जो है प्लेन में जाके आराम से बैठ जाएगा और बाहर भी नहीं रहेगा। इसको टाइट कर देते हैं दोस्तों। ये हमारा छोटा सा मशीन है, इलेक्ट्रिक मशीन दोस्तों। इसका भी वीडियो चैनल पे है, अगर आप नहीं देखे हैं तो वह वीडियो भी आप देख सकते हैं दोस्तों। ये देखेंगे इस हिसाब से पूरा स्क्रू जो है हमारा वो हम लोग टाइट कर देते हैं। अब दोस्तों हमारा जो है पावर का काम आएगा, क्योंकि ये जो sliding wardrobe है दोस्तों इसको उठाना है और हम लोग दो लोग हैं तो इसको उठाते हैं दोस्तों। इसका साइज़ आपको पता है, ये आठ फीट इसका विड्थ है और हाइट में जो है सात फीट का इसका पूरा डीप हम लोग बाईस इंच का जो हमारा वाटकल्स का डीप है, आधा इंच का हम लोग बैक मारे हैं तो साढ़े बाईस इंच हो गया है। तो अब इसको उठाते हैं दोस्तों और उठाने के बाद आपको दिखाते हैं कि पूरा जो है कंप्लीट हो गया है और अब ये कैसा दिख रहा है। और इसमें का भी बहुत सारा काम बाकी है दोस्तों, जैसे कि इसका ड्रावर्स कैसे बनाते हैं, बाद में इसका स्लाइडिंग जो है कैसे लगाते हैं, बहुत सारे वीडियो इसको फिक्स कैसे करते हैं, तो वो भी हम आपको बताएंगे Step by step.
अब आप देखेंगे दोस्तों बिल्कुल जो है बन के कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया इसका फिनिशिंग दिख रहा है। अभी हम लोग यहाँ पे साइड में भी एक बॉक्स आने वाला है और ऊपर का जो है पूरा लॉफ्ट फ्रेम अभी बनना बाकी है दोस्तों। और यहाँ पे बीच में हम लोगों को ड्रावर बनना बाकी है और नीचे की तरफ स्कर्टिंग फिक्स फिक्स करना है इसको। तो ये देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल जो है कंप्लीट हो चुका है। थोड़ा सा नज़दीक से भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों हो चुका है। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो आप कौन सा देखना चाहते हैं वो भी आप हमें नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए दोस्तों।
तो दोस्तों अब आपको मालूम हो गया ना कि sliding wardrobe किस हिसाब से बनाया जाता है और इसका जो साइजेस कितना रखते हैं, इसका प्रोसेस क्या रहता है। अगर आप नए carpenter हैं या फिर मीडियम carpenter हैं तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देखे होंगे ना तो पक्का मैं गारंटी लेता हूं कि अब से जो आप sliding wardrobe आप आराम से बना सकते हैं दोस्तों। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटी आइकन का बटन है उसको दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए और उस वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। मिलेंगे दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।